Asslam O Alaikum. I hope you are all well and you're all doing great. Today I'm gonna discuss future continuous tense. पहले मैंने आपको प्रेजेंट Continuous पढ़ाया था, फिर पास्ट Continuous पढ़ाया था और अब future Continuous पढ़ाऊँगी। Future Continuous में आपको मैंने बताया था कि फ्यूचर जो है उसका मतलब है मुस्तकबिल। Future Continuous हमारा आने वाला कल, और Continuous क्या होता है? जो काम अभी जारी हो, इनकम्प्लीट हो, जो अभी मुकम्मल ना हुआ हो, उसको हम कहते हैं Continuous। अब हम इसकी पहचान पढ़ेंगे, इसके helping_verbs पढ़ेंगे और इसका यूसेज क्या है helping_verbs का, और Structure पढ़ेंगे एग्जाम्पल के थ्रू। चलें हम स्टार्ट करते हैं। जिन फ़िक्रात के आखिर में रहा होगा, रही होगी, रहे होंगे वगैरह आता है। इसमें रहा होगा, गा, ये कौन सा टेंस हुआ? Future। Future रहा से हमें पत-, पता चलता है ये काम अभी इनकम्प्लीट है, हो रहा है, तो ये क्या होगा? Continuous tense। और होगा से हमें पता चलता है कि ये कौन सा है? Future है, अभी ये भी होने वाला, हमारा आने वाला कल है। तो जिन फ़िक्रात के आखिर में रहा होगा, रही होगी एंड रहे होंगे वगैरह आता है। अब इसके helping_verbs क्या हैं? इसके helping_verbs दो हैं, will be and shall be। ये थोड़े ट्रिकी हैं, इनको यूज़ करना अक्सर मिस्टेक कर देते हैं कि will be को इकट्ठा ही लिख देते हैं वो, लेकिन ये इकट्ठा नहीं आता। जब हम क्वेश्चन पूछ रहे होते हैं ना किसी से, तो फिर ये will be इकट्ठा नहीं आता। ये मैं आपको Structure में बताऊंगी ये कैसे आएगा। Helping_verb क्या है इसके? Will be and shall be। Usage क्या है इसका helping_verbs का? शैल बी में क्या है? आई, वी। शैल बी जो है ना वो किन के साथ यूज़ होता है? आई और वी के साथ, सिर्फ आई और वी के साथ यूज़ होता है। और will be, वैसे तो शैल बी तो लैंग्वेज में अब यूज़ ही नहीं हो रहा, अब तो will be use करते हैं, यू के साथ, वी के साथ भी यूज़ कर लेते हैं, आई के साथ भी यूज़ कर लेते हैं। लेकिन टेंसेस में एक जो ग्रामर होती है उसमें तो शैल बी के साथ ही आता है, आई और वी जो है ना वो शैल बी के साथ आता है। और will be he, she, it, they, singular और प्लूरल नाउन के साथ, इसमें सिंगुलर और प्लूरल नाउन दोनों के साथ क्या आएगा? Will be. और आई और वी के साथ सिर्फ आएगा शैल बी। अब हम इसका अब इसका हम Structure देखते हैं। Structure में सबसे पहले सब्जेक्ट, जैसे पहले सब्जेक्ट ही आता है, सब्जेक्ट, फिर क्या आएगा? HelpingVerb। HelpingVerb इसमें क्या है? Will be और शैल बी, ये यूज़ होंगे इनमें से कोई एक। फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, इसमें भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आएगी और वी वन और I N G और ऑब्जेक्ट आएगा। अब हम इसकी एग्जांपल देखते हैं। वो खाना खा रहा होगा, वो खाना खा रहा होगा, ये कौन सा टेंस है? Future continuous tense. इसमें अब देखें सब्जेक्ट क्या है? वो, तो वो की इंग्लिश क्या होती है? इसमें लड़का है तो क्या आएगा? ही, अगर लड़की होती तो शी आना था। अब इसमें, अब हम इसमें देखेंगे कि वो ही, अब इसमें will be, will be use होगा क्योंकि ही के साथ क्या यूज़ होता है? Will be. He will be eating, खाना की क्या इंग्लिश होगी इसमें? ईट, और I N G लगेगा तो क्या बन जाएगा? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और I N G लगेगा तो क्या बन जाएगा ये? ईटिंग। आगे ऑब्जेक्ट क्या है इसमें? मील, तो क्या बनेगा ये? He will be eating meal. Meal भी कह सकते हैं हम, फूड भी कह सकते हैं। तो he will be eating meal. इसमें काम क्या है? काम क्या है इसमें? खाना, तो खाना क्या होगा इसमें? वर्ब। ईटिंग क्या है इसमें? वर्ब। और ऑब्जेक्ट क्या है? काम हो किस पे रहा है? हम खाना खा रहे हैं ना, तो काम किस पे हो रहा है? खाने पे, तो मील इसमें क्या होगा? ऑब्जेक्ट। आगे क्या वो खाना खा रहा होगा, तो इसमें क्या होगा? सबसे पहले क्या आएगा? Will, HelpingVerb start पे आ जाएगा, तो विल आगे सब्जेक्ट, हम ये नहीं लिखेंगे will be फिर सब्जेक्ट, ऐसे नहीं होगा। Will be को इकट्ठा नहीं करना। जब सिंपल एक होगा ना सेंटेंस तो उधर हम will be को इकट्ठा यूज़ करेंगे। He will be, जैसे ऊपर हमने लिखा he will be eating meal. अब हम इसमें क्वेश्चन पूछ रहे हैं, क्या वो खाना खा रहा होगा, तो क्वेश्चन में will start पे आ जाएगा, जो भी HelpingVerb will है ना इसमें, तो will start पे आ जाएगा। फिर हम क्या लगाएंगे? सब्जेक्ट, फिर हम लगाएंगे बी, सब्जेक्ट के बाद बी लगाएंगे, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फिर I N G and then object. अब हम इसका देखते हैं, will subject क्या है इसमें? He, will he be eating meal, ऐसे आएगा, will he be eating meal. आगे क्या वो खाना नहीं खा रहा होगा, तो अब इसमें नहीं है, खाना नहीं खा रहा होगा, अब ये नॉट वाला है। अब हम सबसे पहले इसमें भी क्या आएगा? HelpingVerb will, will इसका HelpingVerb start पे आ जाएगा। फिर हमने क्या कहा था मैंने कि बी साथ नहीं लगाना, फिर हम सब्जेक्ट लगाएंगे। तो हम जैसे कि पीछे हमने पढ़ा है कि सब्जेक्ट के बाद नॉट आता है, सब्जेक्ट के बाद नॉट आता है, तो हम इधर क्या लगाएंगे? नॉट, फिर बी लगाएंगे और फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म I N G और ऑब्जेक्ट। क्या ये सेंटेंस बनेगा?
Will he not be eating meal. जब हम विल, जब एक सिंपल होगा कि क्या वो खाना खा रहा खा रहा होगा तो फिर हम सब्जेक्ट के बाद बी लगाएंगे, और जब इसमें नॉट आ जाएगा तो फिर हम सब्जेक्ट के बाद नॉट और फिर बी आएगा। आई होप आपको समझ आ गई होगी। आगे, वो खाना क्यों खा रहा होगा। अब क्यों में है ये क्वेश्चन, वो खाना क्यों खा रहा होगा। डब्ल्यू एच फैमिली है ये। Why will he be eating meal, क्या आएगा? वाई, फिर विल, फिर सब्जेक्ट, फिर बी, सब्जेक्ट के बाद बी, सब्जेक्ट के बाद बी आना है। इधर नॉट नहीं है इसलिए नॉट नहीं आएगा, तो सब्जेक्ट के बाद बी आएगा। फिर वर्ब की first form I N G and then object. तो ये क्या बनेगा? Why will he be eating meal. फिर वो खाना क्यों नहीं खा रहा होगा, नहीं अब है ना, तो अब वाई आ जाएगा, फिर क्या आएगा? विल, वही Structure रहेगा, लेकिन सिर्फ इसमें क्या आना है? नॉट। नॉट कब आता है? सब्जेक्ट के बाद। सब्जेक्ट के बाद नॉट आएगा और फिर बी आ जाएगा, सिंपल। फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई एन जी और वही सारा Structure वही है, सिर्फ इसमें नॉट आना है, और नॉट कहाँ आना है? सब्जेक्ट के बाद। अब इसमें रह गया कौन खाना खा रहा होगा। कौन इसमें क्या है? हु। अब इसमें सब्जेक्ट नहीं है, वो पूछ रहे हैं कौन खाना खा रहा होगा, तो हम इसमें ही नहीं डालेंगे, हम हम लिखेंगे हु, हु लिखेंगे, फिर विल, फिर बी, फिर वर्ब की first form I N G and then object. तो क्या बनेगा ये? Who will be eating meal. इसको हाउ नहीं पढ़ना, ये हु है, ये डब्ल्यू एच ओ वाला हु और एच ओ डब्ल्यू वाला हाउ होता है, वो हाउ होता है और ये होता है हु। ये हम कौन इसका मतलब होता है, उसका मतलब होता है कैसा, कैसे। हाउ का मतलब होता है कैसा, कैसे, और हु का मतलब क्या होता है? कौन। इसको हम ऐसे प्रोनाउंस करते हैं डब्ल्यू एच ओ हु। अच्छा, तो आज का हमारा यही लेक्चर था। आई होप आपको समझ आ गई होगी। जैसे हमने फर्स्ट वाले में क्या पढ़ा था, प्रेजेंट में क्या उसकी पहचान थी, फिर हमने उसकी पास्ट में क्या पढ़ी, अब हम फ्यूचर में क्या पढ़ी, आपको सबकी समझ आ गई होगी। Please do like, subscribe and share with your friends and family and please comment and please अपने आप वो फीडबैक्स भी दिया करें, नीचे रिमार्क्स दिया करें कि आपको समझ आ रही है, आपको मेरा method किस तरह का लग रहा है, ताकि मुझे भी थोड़ा मुझे हौसला हो कि वाकई मैं अच्छा समझा रही हूँ। अगर आपको नहीं समझ आ रही फिर भी आप नीचे कुछ भी कोई फीडबैक्स दिया करें। ओके, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, दुआओं में याद रखिएगा।